वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों तो HISTORY के एक और लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं 670 क्वेश्चन से। आज 700 क्वेश्चन कर लेंगे तो देख रहे हो, आज हम लोग 700 क्वेश्चन कर चुके हैं। धीरे धीरे आज HISTORY ख़त्म भी एक दिन हो जाएगी और आपकी तैयारी अच्छे से हो जाएगी। इसको बस कंसिस्टेंटली फॉलो करते रहिए। चलो 670 कह रहा है, सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने उपहार में दिया था? तो देखो यार, कोहिनूर हीरो की HISTORY समझ लो पहले थोड़ी सी ब्रीफ में, बाकी तो आगे पढ़ेंगे। कोहिनूर गोलकुंडा माइन से निकला था, साउथ में जो है गोलकुंडा माइंस, ठीक है। अब गोलकुंडा माइन में मीर जुमला जो था, ये मिनिस्टर था सुल्तान ऑफ गोलकुंडा अब्दुल्ला कुतुब शाह का। अब, अब ये उससे नाराज़ हो जाता है। क्यों नाराज़ हो जाता है अब्दुल्ला कुतुब शाह मीर जुमला से? क्योंकि मीर जुमला जो था वो शाहजहां का मनसब बन जाता है। मनसब मतलब सैनिक बन जाता है, एक पोस्ट उसको मिल जाती है, उसकी वजह से उससे नाराज़ हो जाता है। बाद में शाहजहां औरंगजेब को भेज के गोलकुंडा पे अटैक भी करवाता है। इन दोनों के बीच में सारे मैटर सॉल्व करता है। बाद में मीर जुमला कोहिनूर हीरा इसको देता है। किसको देता है? शाहजहां को देता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? मोहम्मद सईद या मीर जुमला, ऑप्शन सी, ठीक है। चौबीस इकहत्तर कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल में अधिकांश समय तक दक्कन का गवर्नर था? तो उसका बेटा खुद ही औरंगजेब। दक्कन का गवर्नर कौन था? औरंगजेब, ठीक है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा। छह सौ छिहत्तर कह रहा है, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजय किया था वह कौन थे? तो एक तो अभी आपको बताया गोलकुंडा, दूसरा था बीजापुर। कौन? गोलकुंडा और बीजापुर, ऑप्शन सी हो जाएगा। छह सौ सतहत्तर कह रहा है, मुगल सम्राट जिसने सर्वाधिक संख्या में हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की थी वह कौन था? तो देखो सबसे ज़्यादा जो हिंदू अधिकारी रखे वो औरंगजेब ने रखे तैंतीस परसेंट, उसके बाद शाहजहां ने रखे चौबीस परसेंट, अकबर ने रखे सोलह परसेंट, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा अगर पूछेगा तो किसने रखे? औरंगजेब ने। छः सौ बहत्तर कह रहा है, किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सजदा को समाप्त कर दिया था? तो देखो जो बलबन ने चलाया था सजदा सिस्टम, उसको औरंगजेब ने ख़त्म कर दिया था। किसने? औरंगजेब ने। याद रखिएगा, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सारे। छः सौ तिहत्तर, औरंगजेब के किस पुत्र ने विद्रोह करके राजपूतों के विरुद्ध अपने पिता की स्थिति को दुर्बल कर दिया? तो यार ये बहुत ही लालची राजा था अकबर द्वितीय, है ना। इसने औरंगजेब के खिलाफ ही विद्रोह कर दिया था, जिससे उसकी पोजीशन काफ़ी वीक हो गई थी। तो ऑप्शन बी हो जाएगा। छः सौ अठहत्तर कह रहा है, जजिया जिसके शासनकाल में पुनः लगाया गया। तो देखो अकबर ने तो जजिया हटा दिया था, पर औरंगजेब ने 1679 में वापस इम्पोज कर दिया उसको, ठीक है। तो औरंगजेब हो जाएगा।
छः सौ सिक्सटी नाइन सेवेंटी नाइन कह रहा है, औरंगज़ेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या था? तो देखो, जिहाद का तो अर्थ वही है ना जो आज भी है, क्या? दारुल इस्लाम, मतलब नॉन मुस्लिम को कन्वर्ट करो मुस्लिम बनाने में, पेलो उनको, तो यही उसका मतलब था दारुल इस्लाम। क्या था? दारुल इस्लाम, क्योंकि दारुल हरब का तो मतलब होता है जो नॉन मुस्लिम है, है ना, तो उसको दारुल हरब बोलते हैं। तो दारुल इस्लाम मतलब उसको इस्लाम में कन्वर्ट करना। छः सौ चौहत्तर कह रहा है, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने 1655 ईस्वी में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो देखो, ट्रीटी ऑफ पुरंदर या पुरंदर की संधि जय सिंह के साथ हुई थी। किसके साथ हुई थी? जय सिंह के साथ। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। किसके साथ? जय सिंह के साथ। 675 कह रहा है, औरंगजेब ने बीजापुर की संधि कब की थी? तो औरंगजेब ने बीजापुर की संधि करी 1686 में। कब करी? 1686 में। 680 कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? तो देखो, जिंदा पीर के नाम से इसी को जानते थे औरंगजेब को। बहुत ही, मुझे तो पर्सनली बहुत गंदा रूलर लगता था यार, अपने बाप को अंधा कर दिया था इसने। तो औरंगजेब को ही माना जाता था जिंदा पीर। छः सौ इक्यासी कह रहा है, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो रबिया उद दौरानी का मकबरा। किसका? रबिया उद दौरानी का मकबरा को द्वितीय ताजमहल भी कहते हैं। क्या कमेंट में बता सकते हो ये है कहाँ पर? बहुत ही फेमस जगह है। छः सौ बयासी कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सम्राट औरंगजेब की पुत्री थी? जहां आरा, रोशन आरा, गौहर आरा या मेहरू निशा? देखो, मेहरू निशा जो थी वो औरंगजेब की पुत्री थी, ये आरा वारा नहीं, ठीक है। कौन? मेहरू निशा। सिक्स एट्टी थ्री कह रहा है, औरंगजेब ने किसको साहिबात उज जमानी की उपाधि प्रदान करी थी? साहिबात उज जमानी, तो ये दी थी जहां आरा को। किसको दी थी? जहां आरा को दी थी ये उपाधि, याद रखिएगा। सिक्स एट्टी एट कह रहा है, मुगल काल में देह शब्द का अर्थ क्या था? तो देखो, जो देह है वो मुगल में ग्राम के नाम से जाना जाता था, है ना। देह टैक्स का मतलब था ग्राम पे जो टैक्स लगता था, ठीक है, तो ग्राम का मतलब था देह। सिक्स एट्टी नाइन कह रहा है, निम्नलिखित में से किसे मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त किया गया था? तो मुगल सेना में जो चिकित्सक था वो मनुची था। अभी लास्ट क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं, मनुची कौन था? मनुची, याद रखिएगा ऑप्शन सी। छः सौ चौरासी कह रहा है, संत रामदास को किसके शासनकाल से संबंधित किया जाता है? तो देखो, संत रामदास औरंगजेब के शासनकाल के थे। किसके शासनकाल के थे? औरंगजेब के शासनकाल के थे। छः सौ पिचासी कह रहा है, दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किया था। तो अभी पढ़ा था लास्ट भी लेक्चर में हम लोग ने, मोती मस्जिद औरंगजेब ने बनवाई थी। किसने बनवाई थी? औरंगजेब ने दिल्ली में। कहाँ? दिल्ली में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो कह रहे हैं निम्नलिखित बातों में से कौन एक मुगल मनसबदारी व्यवस्था के विषय में सत्य नहीं है? तो सबसे पहले कह रहा है इसमें तैंतीस वर्ग थे। जी हाँ ठीक है, सही है, ये तैंतीस वर्ग थे। उन्हें मशरूत अथवा सशर्त पद प्राप्त होते थे। हाँ ठीक है भाई, जो उनको चाहिए होता था वो सशर्त मिल जाता था। तीसरा कह रहा है उनका सवार पद जात पद से अधिक हो सकता था। नहीं, ये गलत है। सवार पद जो होता था वो जात पद से छोटा होता था, जात बड़ा होता था, उसमें 500 से ज़्यादा मिलता था। तो ये ऑप्शन सी गलत हो जाएगा इसका, ठीक है। बाकी ठीक है, समस्त कार्यकारी एवं सैन्य अधिकारियों को मनसब प्रदान किए जाते और क्या मनसब क्या होता था? एक पोस्ट होती थी मनसब, ठीक है। तो ऑप्शन डी भी सही है, सी गलत है। 691 कह रहा है मुगल मनसबदारी व्यवस्था के बारे में निम्न कथन पर विचार कीजिए एवं दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ठीक, चलो चुनते हैं। जात एवं सवार पद प्रदान किए जाते थे। हाँ बिल्कुल किए जाते थे, जात और सवार पद मिलते थे। मनसबदार आनुवंशिक अधिकारी होते थे? नहीं, ये गलत है, मनसबदार आनुवंशिक अधिकारी नहीं होते थे। मनसबदारों के तीन वर्ग थे। हाँ तीन वर्ग थे। एक मनसबदार होते थे, आमिर होते थे, आमिर आजम होते थे। तो ये तो ठीक है भाई, पहला और तीसरा तो सही है। दीवान कार्यालय द्वारा इनको वेतन दिया जाता था? नहीं, इनको वेतन जो है, इनको सैलरी दी जाती थी जहां से ये लोग टैक्स वसूलते थे जिस एरिया से। तो एक और तीन ही इसका सही आंसर है। 686 कह रहा है मुगल काल में जनपद क्या कहलाता था? क्या कहते थे जनपद को? तो जनपद को सरकार कहते थे। क्या कहते थे? सरकार। बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन से चार बार आया हुआ है। तो जनपद का मतलब सरकार होता था और देह का मतलब ग्रह होता था, ठीक है। 687 कह रहा है मुगल काल में सेना का प्रधान निम्न में से कौन था? तो मुगल काल में सेना का जो प्रधान था वो मीर बख्शी था। कौन था? मीर बख्शी। याद रखिए, इसको क्या बोलते थे? मीर बख्शी, सेना के जो प्रधान होता था। 692 कह रहा है मुगल कालीन भारत में राज्य की आय का प्रमुख स्रोत क्या था? तो ऑब्वियसली भू राजस्व। क्या था? भू राजस्व। जो भी लैंड रेवेन्यू आता था वही सोर्स था इनकम का। छह सौ तिरानवे कह रहे हैं मुगल प्रशासनिक शब्दावली में माल प्रतिनिधित्व करता था। तो माल प्रतिनिधित्व जो था वो भू राजस्व करता था। क्या करता था? भू राजस्व माल प्रतिनिधित्व करता था। 694 कह रहे हैं मुगल साम्राज्य जिसने इस तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगाया, मतलब निषेध लगाया, प्रोहिबिट करा कि भाई तंबाकू सेवन निषेध है, तो वो जहांगीर ने करा था। देखिए टोबैको को कौन लाए थे याद है आपको? पोर्तुगीज लाए थे भारत में टोबैको, नशेबाजी वगैरह। तो आज तो देख रहे हो हर गली मोहल्ले में बोलो जुबा केसरी चल रहा है। तो जहांगीर ने इसको पूरी तरह से बैन कर दिया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा तंबाकू को, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रचलित होने लगा था ये। 699 कह रहा है चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किसने किया था? ये जो चित्रकला की मुगल शैली है इसका प्रारंभ हुमायूं ने करा था। किसने करा था? हुमायूं ने। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये सारे ही क्वेश्चन।
सात सौ कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जहांगीरी चित्रकार थे? तो जहांगीरी चित्रकार जो है, एक तो अबुल हसन है, ठीक है, दूसरा है अकारिजा, दो, बस दो हैं जो जहांगीरी चित्रकार थे, अबुल हसन, अकारीजा, ठीक है, तो दो और तीन है, याद रखिएगा इसको। 695 कह रहा है निम्नलिखित राज्यों में से किसने राम सीता की आकृतियों और रामसी देवनागरी लेख से युक्त कुछ सिक्के चलाए थे? तो ये चलाए थे अकबर ने। किसने चलाए थे? अकबर ही चलाएगा ऑब्वियसली, क्योंकि वो थोड़ा सेकुलर राजा था, अकबर हो जाएगा। छः सौ छियानवे कह रहा है मुगल शासन ने तांबे का सिक्का क्या कहलाता था? जो मुगल साम्राज्य था उसमें तांबे के सिक्के को दाम कहते थे। क्या कहते थे? दाम। अब आपको याद है टंका, चांदी का सिक्का, टोकन करेंसी जो किसने चलाई थी? इल्तुतमिश ने चलाई थी ना, उसको जो चांदी का था उसको टंका कहते थे, और तांबे के सिक्कों को मुगल शासनकाल में दाम कहते थे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, दाम। सात सौ एक कह रहा है जहांगीर ने मुख्यतः निम्नलिखित में से किस कला को संरक्षण दिया था? तो चित्रकला को बहुत ज़्यादा संरक्षण दिया था जहांगीर ने, उसके समय में बहुत ज़्यादा चित्रकला उन्नत पे हुई, तो है ना, तो चित्रकला ऑप्शन ए हो जाएगा। तो गाइज ये थे तीस कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट लेक्चर में तीस चालीस और क्वेश्चन करेंगे, धीरे धीरे ये हिस्ट्री खत्म होने वाली है। जल्दी से इसको आप रिवीजन बस करते रहो दो से तीन बार। Thank you guys.